नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं SGPGI के द्वारा जो उत्तर प्रदेश के लिए उन्नीस सौ चौहत्तर स्टाफ नर्स की वैकेंसी निकाली गई थी, उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग एक नई अपडेट को। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पहले ही यहाँ पर थर्टीन ऑफ जून से लेकर नाइनटीन ऑफ जून तक आपके डॉक्यूमेंट जो वेरिफिकेशन वो हो चुके हैं, लेकिन उस टाइम कुछ ऐसे कैंडिडेट थे जिनका कोई डॉक्यूमेंट नहीं था, इसलिए उनको प्रोविजनली एलिजिबल माना गया था। उसके बाद उनको सेवन डे का टाइम दिया गया था कि आप जो भी डॉक्यूमेंट है वो उपलब्ध करा दीजिए। अब उनमें से कुछ कैंडिडेट हैं जिन्होंने अपने डॉक्यूमेंट वहाँ पे सबमिट कर दिए थे। अब उनको एक बार दोबारा फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा। उसके लिए टाइम और जो डेट है वो रिलीज़ कर दी गई है। तो सभी साथी जो इस लिस्ट में हैं, जो कि आप देख पा रहे हैं, टोटल कैंडिडेट हैं वन हंड्रेड नाइनटीन, एक सौ उन्नीस कैंडिडेट हैं जिनको दोबारा से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। अब देखिए, यहाँ पर आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है वो दो दिन के लिए रखा गया है, थर्टीन्थ जुलाई को और फोर्टीन्थ जुलाई को। तो आपको इसी दिन जाना है, लेकिन किसको किस दिन जाना है इसकी एक लिस्ट भी जारी कर दी गई है, वो आप ज़रूर देखिए। इसके अलावा आपको बता देते हैं कि सभी डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं, ये नहीं है कि आपसे जो डॉक्यूमेंट मांगा गया आप केवल वही लेके चले जाएं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। सारे डॉक्यूमेंट जब आप पहली बार गए थे वो सब कुछ लेके आपको दोबारा जाना होगा। इसके अलावा आपको बता दें कि जो कैंडिडेट थर्टीन और फोर्टीन जुलाई को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए प्रेजेंट नहीं होंगे उनको एब्सेंट मान लिया जाएगा और उनको आगे की जो प्रोसेस है उससे आउट कर दिया जाएगा। तो ये जो वो लिस्ट है साथियों, यहाँ पर जिन कैंडिडेट को अपना रोल नंबर यहाँ पर दिखाई दे रहा है, केवल वही कैंडिडेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, डेट यहाँ पर रख, लिखा हुआ है कि थर्टीन्थ जुलाई को कौन-कौन जाएगा। तो थर्टीन जुलाई को जो टोटल कैंडिडेट हैं जिनका नाम इस लिस्ट में है वो थर्टी हैं। उसके अलावा जो थर्टी स्टूडेंट और हैं वो उसी दिन जाएंगे, लेकिन उनका टाइम यहाँ पर ट्वेल्व थर्टी रहने वाला है। लेकिन जो पहले तीस कैंडिडेट हैं उनको टेन थर्टी तक वहाँ पर पहुँच जाना होगा। तो जो टू आवर का गैप यहाँ पर दिया गया है इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। हालांकि अगर उस दिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सभी का नहीं हो पाता है तो नेक्स्ट डे भी इसको किया जा सकता है। हालांकि इतना टाइम नहीं लगेगा, जल्दी ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस पूरी कर ली जाएगी। इसके अलावा जो ये दूसरी लिस्ट है जिसमें सभी कैंडिडेट हैं, इनको फोर्टीन्थ को जाना है और टेन थर्टी टाइम यहाँ पर रखा गया है। इसके अलावा जो नेक्स्ट कैंडिडेट हैं जिनको एक सौ उन्नीस नंबर तक है, नाइन्टी वन से लेके इनको भी फोर्टीन जुलाई को जाना है और ट्वेल्व थर्टी पर पहुंच जाना होगा। तो इस प्रकार से आप सभी को जाना होगा। ये आपका टाइम शेड्यूल रखा गया है। कोई भी आपको समस्या आए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद साथियों।